लगभग 28 से 29 अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए Teaching jobs आई हुई है। सब्जेक्ट आपको सामने दिखाई दे भी रहे होंगे, मैं अभी आपको बता देता हूँ। अर्थशास्त्र है, इतिहास, उर्दू, अंग्रेजी, गृह विज्ञान, प्राचीन इतिहास, बायोटेक्नोलॉजी, बीकॉम, बी बीए, भूगोल, मनोविज्ञान, राजनीतिक शास्त्र, लोक प्रशासन, वनस्पति विज्ञान, समाजशास्त्र और संस्कृत। संस्कृत की रिपीट हो रही है, यहाँ इस नोटिफिकेशन में भी है और यहाँ सीरियल नंबर 11 यहाँ पे भी है। तो 28 अलग अलग सब्जेक्ट आप बोल सकते हैं। अपभ्रंश, कोरियाई भाषा, तिब्बती भाषा, थाई भाषा, नेपाली भाषा, पाली भाषा, प्राकृत भाषा, प्राचीन इतिहास, संस्कृत एवं पुरातत्व, बौद्ध धर्म दर्शन, सिंहली भाषा, संस्कृत, हिंदू धर्म दर्शन और जैन धर्म दर्शन। इन सब्जेक्ट्स के लिए यहाँ recruitment आई हुई है। तो कहाँ से recruitment आ रही है, कौन-कौन कब से कब तक इन पदों के लिए आवेदन कर सकता है, इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल विस्तार से सारी जानकारी प्रोवाइड करा देंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और ऑल ओवर इंडिया लेवल से Teachers Recruitment की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये video. All over India level से कोई भी कैंडिडेट इन पदों के लिए आवेदन कर सकता है। सबसे पहले ये देखिए नोटिफिकेशन सिद्धार्थ विश्वविद्यालय कपिलवस्तु सिद्धार्थ नगर उत्तर प्रदेश की तरफ से जारी किया गया है। शैक्षणिक पदों का श्रेणीवार विवरण यहाँ से देख सकते हैं। सब्जेक्ट मैं आपके साथ पहले ही शेयर कर चुका हूँ और अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध अध्ययन केंद्र की तरफ से भी वैकेंसियां आई हुई हैं। सब्जेक्ट मैं आपके साथ पहले ही शेयर कर चुका हूं। इसके साथ साथ पुस्तकालय अध्यक्ष, सहायक पुस्तकालय अध्यक्ष और प्रोग्रामर ग्रेड वन की भी एक एक पद हैं। यहाँ ये भी आप देख सकते हैं। पे स्केल इनके आगे दिया गया है और यहाँ पे भी आप देखेंगे कैटेगरी वाइज पोस्ट दी गई है और पे स्केल यहाँ ऊपर कैटेगरी के अकॉर्डिंग दे दिया गया है, पद के अकॉर्डिंग, वो भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और जहाँ तक इनकी ऑफिशियल वेबसाइट की बात है वो है S U K S N dot E D U dot in, SIDDHARTH UNIVERSITY Kapilavastu Siddharthnagar UP की ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पे आपको recruitment का सेक्शन दिखाई देगा, फैकल्टी recruitment 2020-21 पे आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए सबसे ऊपर एडवर्टाइजमेंट है, रिक्त शैक्षणिक पदों का श्रेणीवार विवरण है, सामान्य नियम शर्तें हैं, अर्हताएं हैं शैक्षणिक पदों हेतु, अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध केंद्र हेतु अर्हताएं दी गई हैं और शिक्षणेतर पदों हेतु अर्हताएं दी गई हैं। आप यहां से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। आवेदन करने की अंतिम तिथि 17 फरवरी 2021 है, तो देख लीजिएगा। ऑनलाइन अप्लाई करके एप्लीकेशन का प्रिंट आउट आपको निकालना होगा और वही आपको सेंड करना होगा। सारी जानकारी आपको यहाँ मिल जाएंगी। वीडियो ज़्यादा लंबा करने का फ़ायदा है नहीं। ऑफिशियल वेबसाइट मैंने आपको बता दी है, किन किन पदों के लिए recruitment आई हुई है, कहाँ से आई हुई है, वो इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करा दी गई है। आप इस ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके देख सकते हैं। प्रोफेसर, एसोसिएट और असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों के लिए और उसी के साथ साथ लाइब्रेरियन के पदों के लिए यहाँ recruitment आई हुई है अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए। तो ठीक है दोस्तों, यही जानकारी आप तक पहुँचानी थी वीडियो के माध्यम से। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें। तो ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।